नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का education key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। जैसा कि आप सभी को पता है कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के परीक्षा 2446 पदों की वैकेंसी निकाली गई थी, उसका मुख्य परीक्षा का रिजल्ट भी घोषित किया गया था। तो कुछ दिन पहले एक न्यूज़पेपर के माध्यम से यहाँ पर अपडेट दिया गया था कि यह मात्र संयोग संयोग नहीं, सेटिंग हो सकती है। जी हाँ, क्योंकि एक लिस्ट जारी किया गया जिस लिस्ट में बताया गया कि एक ऐसे जिले की, जी हाँ, लगातार एक ही सीरीज में नंबर से पास हुए अभ्यर्थियों का यहाँ पे रिजल्ट आया हुआ है, जिसको लेकर एक न्यूज़पेपर के माध्यम से यहाँ पर जी हाँ अपडेट किया गया था कि यह मात्र संयोग या सेटिंग हो सकता है। दरोगा भर्ती को लेकर यहाँ पे सारा अपडेट दिया गया था। कुछ इस तरह का अपडेट था ये, 18 जनवरी को यह अपडेट दिया गया था। तो इसके संदर्भ में दोस्तों देखिए, इसके संदर्भ में एक अपडेट दिया गया है आज BPSSC के official website पे। वो क्या नोटिफिकेशन है हम चलिए लेकर चलते हैं पहले तो BPSSC के official website पे, जहां पे सरकार की तरफ से बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग की तरफ से एक अपडेट दिया गया है और एक वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये पूरी जो चर्चा है ये सुनाने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। अभी थोड़ी देर पहले मैंने सेल में निकली हुई एक रिक्रूटमेंट के बारे में अपडेट दिया है और सुबह जेपीएससी की वैकेंसीज के बारे में भी अपडेट आपको दे चुका हूं, तो इन दोनों ही वैकेंसीज को जरूर देख लीजिएगा, अप्लाई करने योग्य हैं तो अप्लाई जरूर कीजिएगा। जी हाँ, लगातार ऐसे पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं अपने चैनल के माध्यम से। तो ये एक अपडेट है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं। और हाँ, मैं एक आपको अपडेट दिखलाना चाहूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं BPSSC यानी कि Bihar police subordinate service commission की तरफ से अभी अभी थोड़ी देर पहले एक नोटिफिकेशन अपडेट किया गया है। 9 फरवरी को यह अपडेट किया गया है कि दैनिक भास्कर में दिनांक 18 जनवरी 2021 को प्रकाशित समाचार में संयोग या सेटिंग के संबंध में संपादक को आयोग का पत्र भेजा गया है। तो ये देखिए, दैनिक भास्कर के समाचार पत्र को ही तो ये पत्र भेजा ही गया है और बहुत सारे यूट्यूब चैनल को भी ये यहाँ पे अपडेट दिया गया है कि सावधान रहिए, ऐसे अपडेट से आप वंचित तभी कर सकते हैं जब आपके पास कुछ साक्ष्य हो। तो बहुत सारे यूट्यूब चैनल को भी ये नोटिफिकेशन भेजा जाएगा। लेकिन अब देखिए, मैं आपको हर बार एक ही बात कहता हूँ कि जब तक किसी चीज़ का साक्ष्य यानी कि प्रमाण ना हो, आप किसी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप नहीं लगा सकते हैं। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा मेरी बातों को। मैं ऐसा नहीं कि आप छात्रों के विरोध में बोल रहा हूँ, नहीं, मैं इस चीज़ का खंडन करता हूँ कि कोई किसी को गाली तभी देगा जब उसके वो लायक होगा। अगर सरकार की गलती है तो वो गाली खाएगी, अन्यथा अगर सरकार की गलती नहीं हुई और आप लोग बेमतलब की अगर गालियाँ सुना रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं, तो वो आपके ऊपर भी एक्शन ले सकती है। ठीक है, तो ऐसा यहाँ पे एक अपडेट में क्या कहा गया है इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं। तो 9 फरवरी 2021 को एक अपडेट दिया गया है दोस्तों। जी हाँ, ये संपादक दैनिक भास्कर पटना संस्करण को दिया गया है। ये नोटिस चूंकि विषय है कि समाचार पत्र दैनिक भास्कर के दिनांक 18 जनवरी 2021 के अंक के प्रकाशित शीर्षक संयोग या सेटिंग संबंध में, तो जो कि मैंने अभी न्यूज़ पेपर का आपको अखबार दिखलाया उसी में ये संयोग या सेटिंग लिखा हुआ था। बोला जा रहा है कि ये ध्यान कृष्ट करते हुए आयोग के विज्ञापन संख्या एक 2019 के अंतर्गत पुलिस अवर निरीक्षक सार्जेंट का जो वैकेंसी निकाला गया था कारा अधीक्षकों के लिए, उनके लिए ये दोस्तों लिखित परीक्षा का परीक्षा फल घोषित किया गया 18 जनवरी को 2021 को। तो इसको शीर्षक बनाया गया संयोग या सेटिंग के अंतर्गत यह खबर प्रकाशित की गई कि उक्त परीक्षा में एक सीरीज में लगातार रोल नंबर के अभ्यर्थी परीक्षा में सफल हुए हैं, एक ही लाइन से बैठे हुए अभ्यर्थी सफल हुए हैं। ये कोई तथ्य नहीं बनता है कि वो चोरी करके ही पास किए हों, इनका कहना है ऐसा आयोग का, और ये इन्होंने लिख दिया है संयोग या सेटिंग। तो अपनी जगह पर यह भी गलत नहीं है, ये भी तो एक अनुमान लगा है कि ऐसा या संयोग है या सेटिंग है, लेकिन आरोप लगा है ये, इसलिए इन्होंने एक्शन लिया है। और इस एक्शन में ज्ञात हो कि उक्त खबर प्रकाशन के उपरांत प्रकाशित खबर को आधार बनाकर विभिन्न यूट्यूब चैनल पर आयोग द्वारा प्रकाशित एक 2019 के मुख्य परीक्षा में परीक्षा फल के बारे में कई तरह के भ्रम फैलाए जा रहे हैं। तो दोस्तों मैंने आपको पिछली बार भी बोला था कि आप लोग ऐसे भ्रम के ऊपर ना जाएं, लेकिन अगर कोई चीज़ें सत्य हैं, सच हैं, तो उसका कहीं ना कहीं निराकरण होगा और वो सामने आएगा ही आएगा। उक्त परीक्षा जो कि प्रकाशित की गई उसके खबर के संदर्भ में आप सब स्पष्ट करना चाहेंगे कि यह सीरीज में लगातार रोल नंबर के अभ्यर्थी का सफल होने पर शीर्षक संयोग या सेटिंग देने के संबंध में क्या आपके पास कोई साक्ष्य उपलब्ध है, या फिर उक्त संदर्भ में आपके पास अगर कोई साक्ष्य उपलब्ध नहीं है तो प्रकाशित खबर का खंडन किया जाना अपेक्षित है, यानी कि इस खबर को खंडन करके खत्म किया जाए, इस न्यूज़ न्यूज़ को हटाया जाए वेबसाइट से भी। इनके उपरोक्त तथ्यों के संबंध में यथाशीघ्र वस्तु जो स्थिति है स्पष्ट करने का कष्ट किया जाए। तो ये एक अपडेट दिया गया है दोस्तों यहाँ पर बीपीएससी के official website से, जो कि साफ-साफ यहाँ पे दर्शाता है कि आप इन सभी चीज़ों से दूर रहिए, वंचित रहिए जब तक कि कोई आपके पास साक्ष्य यानी कि सबूत नहीं होता है। अब पेपर लीक आउट होता है, पेपर आउट होता है, उसके साक्ष्य कुछ नहीं होते हैं जब तक कि उसका रिकॉर्डिंग में कुछ अपडेट नहीं आ जाए। और जहां पे जैसे कि अभी बीपीएससी का एग्जाम कैंसिल किया गया था औरंगाबाद में, तो वहां पे लगा कि हाँ पेपर आउट होने की संभावनाएं थी, तो पेपर आउट किया गया हुआ था वहां पे, तो आउट होने के बजाय उसको रद्द किया गया वहां का परीक्षा और फिर से दोबारा लेने की यहाँ पे घोषणा की गई है। तो बीपीएससी भी और BPSSC भी ऐसा कर सकती है। अगर यहाँ पे सच में ऐसा होता है, कहीं धांधली होती है, तो उसका कोई प्रूफ दीजिए यहाँ पे कि ये चीज़ें हुई है, तो ये सरकार मानेगी। अन्यथा अगर आप लोग बेमतलब के जो भी यहाँ पे न्यूज़ के माध्यम से अपडेट या अफवाह फैला रहे हैं उसके ऊपर ये खंडित करता है इस न्यूज़ को, ये सरकार यहाँ पे बोली है, और अगर ऐसा होता है तो कार्रवाई भी हो सकती है भाई, ध्यान रखिएगा। ये चूंकि पिछले कुछ दिनों से अब न्यूज़ अपडेट हो रहा है कि सरकार के प्रति कोई अपशब्द ना बोले भाई, कोई आंदोलन ना करे, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा आप लोग।
ठीक है, अब गलत को गलत कहना और गलत को सही करना ये सरकार के हाथ में आज भी है और अभी भी है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई है सरकार के इस नोटिफिकेशन के ज़रिए। तो आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। लेकिन एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ किसी को अपशब्द ना लिखें कमेंट बॉक्स में भी, अन्यथा आप सभी जान रहे हैं इसका उल्टा प्रतिक्रिया हो रहा है और हो सकता है। तो दोस्तों धन्यवाद आपका हमारे साथ यहाँ पे बने रहने के लिए। जो भी मेरे भाई बंधु इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ शेयर करेंगे अपने दोस्तों के ग्रुप में, और BPSSC के official website पे भी जाके सारी चीज़ें देख सकते हैं। और मैं अपने तरफ से इस वीडियो को शेयर करता हूँ, साझा करता हूँ आप तक, आप भी इस वीडियो को अपने दोस्तों तक साझा जरूर करिएगा इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन का। जी हाँ, और अभी वाई टी एजुकेशन पे चलते हैं दोस्तों, वहाँ पे bihar daroga के रिगार्डिंग एक मॉक टेस्ट जो कि बीपी, BPSSC के लिए ही हम लोग दे रहे हैं, 2213 पदों की जो वैकेंसी निकाली गई है उसके रिगार्डिंग आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं वाई टी एजुकेशन चैनल पे, आप उसकी तैयारी में। ठीक है दोस्तों, तो आप हमारे चैनल वाई टी एजुकेशन को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन यहाँ से आपको मिल सके। वाई टी एजुकेशन पे हम लोग रोज सुबह के छः बजे लेकर आ रहे हैं करंट अफेयर का सिनारियो, और ये करंट अफेयर का सिनारियो रेगुलर सुबह के छः बजे मिल रहा है। और ये bihar daroga के रिगार्डिंग फ्री टेस्ट आपको दिए जा रहे हैं हंड्रेड क्वेश्चन के डेली, और शाम को पाँच बजे आज से शुरू किया गया है बीपीएससी के रिगार्डिंग मॉक टेस्ट। तो आप लोग इस मॉक टेस्ट को भी ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। अब चलते हैं दोस्तों उस अपडेट पे जहां पे बिहार एसआई के टेस्ट हम लोग लेने वाले हैं। तो चलिए आप लोग पहुंचिए वहां पर वाई टी एजुकेशन पे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। ये संयोग है या सेटिंग है, सरकार पे छोड़ते हैं। धन्यवाद।